lok sabha चुनाव में अब पहले चरण का मतदान है, आप छत्तीसगढ़ के साथ ही राजस्थान में भी अलग अलग जगह घूमे, किस प्रकार की चीज नजर आ रही है आपको?
पूरे देश प्रदेश में बदलाव का माहौल है और जो फीडबैक हमको मिल रहा है, जो देखने को मुझे मिल रहा है, उसके आधार पर मुझे लगता है कि कांग्रेस पार्टी का परफॉर्मेंस पहले से बहुत अच्छा रहेगा और इंडिया गठबंधन का बहुमत हमको प्राप्त होगा चार जून को। जनता वोट डाल रही है पिछली दस साल की सरकार की रिपोर्ट कार्ड को देख के, मूल्यांकन कर कर, और ये जुमले और वादों में लोग फंसने वाले नहीं हैं। बहुत समझदार मतदाता हमारे देश का है और मुझे लग रहा है कि खासकर उत्तर भारत में और पश्चिम भारत में जहां पर बीजेपी और कांग्रेस का वन टू वन कॉन्टेस्ट है, वहां पर कांग्रेस का स्ट्राइक रेट बहुत बेहतर रहेगा और हमारे सब कैंडिडेट जीत कर आएंगे।
राजस्थान की यदि बात की जाए, 25 सीटें हैं, पिछले दो lok sabha चुनाव की बात की जाए 25 की 25 बीजेपी के खाते में उसके गठबंधन के पास गई है। इस बार हवा क्या चल रही है, क्योंकि बीजेपी दावा कर रही है हैट्रिक का राजस्थान में,
ठीक इसी वजह से, क्योंकि पिछली दो बार से जनता ने पूरा विश्वास किया और सारी सीट जीतने के बावजूद भी प्रदेश को कुछ खास सौगात नहीं दे पाए और दस साल की जो परफॉर्मेंस है एमपीज की, जो भाजपा की जीत के गए, उससे भी लोग ज़्यादा खुश नहीं हैं। हमारे कैंडिडेट्स, हमारा कम्युनिकेशन, हमारा स्ट्रैटेजी, हमारा मैनिफेस्टो और हम लोगों का जो एक प्लैंक है इंडिया अलायंस का, उसको लोग बेहतर समझ रहे हैं भाजपा से और एनडीए से।
लेकिन पायलट साहब, बीजेपी दावा कर रही है 400 पार का, राजस्थान में 25 में से 25 लाने का।
अब वो
एनडीए इंडिया गठबंधन है वो कोई सीटों की बात नहीं करता।
ये दावेदारी करना ना 200, 300, 400, 500, इसका क्या मतलब है? जनता डिसाइड करेगी ना किसको कितनी सीट मिलेंगी। मैं इतना कह सकता हूं आपको कि राजस्थान के उदाहरण में कि हम लोग भाजपा से ज्यादा सीट जीतेंगे राजस्थान के अंदर और दो सौ बहत्तर का आंकड़ा चाहिए होता है सरकार बनाने के लिए और वो आसानी से इंडिया गठबंधन को वो आंकड़ा प्राप्त हो जाएगा, क्योंकि अलग अलग स्टेट्स में जो समीकरण बने हैं, जो अलायंसेस बने हैं, जो नैरेटिव स्थापित हुआ है, वो ये जो 2004 में हुआ था इंडिया शाइनिंग के बाद सरकार बनी थी यूपीए की, ठीक उसी प्रकार 2024 में भी होगा।
पायलट साहब, आपने दावा किया कि सरकार आप बना रहे हैं, राजस्थान में भी बीजेपी से ज्यादा सीटें लेकर आ रहे हैं। तीन चार महीने पहले विधानसभा के चुनाव हुए थे, तब भी दावा था डेढ़ सौ सीटें लाने का कांग्रेस का विधानसभा चुनाव में। तो अभी इन चार महीनों में ऐसा क्या हो जाएगा कि कांग्रेस lok sabha चुनाव की
हम्म। इन चार महीनों में भाजपा की जो राजस्थान की सरकार है, ये कोई इंप्रेशन जनता में नहीं छोड़ पाई है। इस अच्छा मौका था चार महीने में, लेकिन ऐसा कुछ यहाँ पे खास कर नहीं पाए, पहली बात। दूसरा, राजस्थान चुनाव विधानसभा के हुए, उसमें हमारी हार जीत का अंतर था, वो डेढ़ परसेंट वोट का फर्क था। हम सरकार नहीं बना पाए, उसका हमें खेद है। और तीस साल से ही हो रहा है, हम हर बार सरकार बनाते हैं फिर हार जाते हैं, लेकिन हमारा जीत का और हार का अंतर बहुत कम था। और ये देश का नेशनल इलेक्शन है, ये एक स्टेट का इलेक्शन नहीं है, तो इश्यूज अलग हैं और लोग अब चाहे किसान हो, शिक्षित बेरोजगार हो, वो सब लोग त्रस्त हैं, बदलाव चाहते हैं। इसलिए मुझे लग रहा है वो हम लोगों को मौका देंगे इस बार।
केवल बदलाव चाहते इसलिए वोट देंगे या कांग्रेस में कोई ऐसा चेहरा है जिसके नाम पर भी वोट मिलेगा?
हमारी पार्टी, हमारा मैनिफेस्टो, हमारी लीडरशिप, हमारा परफॉर्मेंस, हमारा इतिहास, हमारा भविष्य का ब्लूप्रिंट, ये सब लोगों को पसंद आ रहा है। इसलिए मुझे लगता है कि कांग्रेस पार्टी के अधिकांश कैंडिडेट जीत कर आएंगे।
हाल ही में नरेंद्र मोदी जी का एक इंटरव्यू भी हुआ था, उन्होंने सवाल उठाया था कि इंडिया गठबंधन जो है उसमें ऐसे दलों के का साथ दिया जा रहा है, ऐसे दलों के नेताओं के साथ मंच साझा किया जा रहा है जो कहीं ना कहीं सनातन के विरोध में बयान देते हैं, फिर भी Congress कुछ नहीं कहती और मंच साझा करती है।
Congress और इंडिया अलायंस के जो भी उम्मीदवार हैं वो अपने एजेंडा पे चुनाव लड़ रहे हैं और एजेंडा सकारात्मक है, पॉजिटिव है और डेवलपमेंट ओरिएंटेड है। भारतीय जनता पार्टी हमेशा इश्यूज, जज्बाती मुद्दे उठाना चाहती है ताकि लोगों के अंदर एक टकराव पैदा हो, उससे हम दूर रहते हैं, सबको साथ लेकर चल रहे हैं। और आ, मुझे लगता है भाजपा का जो आ, इंडिया गठबंधन है वो मजबूरी में बनाया गया है। जब इंडिया अलायंस स्ट्रांग हुआ तब भाजपा ने दोबारा से इंडिया को जोड़ना शुरू किया, लेकिन लोग परफॉर्मेंस को देखकर वोट डालेंगे और मैं आश्वस्त हूं कि हम लोगों का इस बार का जो आंकड़ा है बहुत बेहतर होगा।
आप कॉन्फिडेंट हैं, लेकिन पिछले दिनों की बात की जाए, Congress के कई बड़े नेता, राजस्थान की बात की जाए, चाहे मालवीय जी हो जिनको कैंडिडेट बनाया आपकी सरकार में, मंत्री थे लालचंद कटारिया,
तो चुनाव से पहले बहुत से बहुत से लोग आते हैं, बहुत से लोग जाते हैं, ये आम प्रक्रिया है चुनाव से पहले की। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के जो वर्तमान lok sabha सांसद हैं हरियाणा के और राजस्थान के, वो Congress पार्टी में आए हैं। हमारे कुछ पूर्व मंत्री वहां चले गए होंगे, लेकिन आने जाने से फर्क पड़ता नहीं। लोग वोट डालते हैं अलायंस को, आइडियोलॉजी को, रोड मैप और एजेंडा को देखकर, और व्यक्तियों से ज़्यादा लोग पार्टियों को पसंद करते हैं, इसलिए मुझे लगता नहीं कि बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा।
आपने कहा बीजेपी से ज्यादा सीटें राजस्थान में आप जीतेंगे, वो कौन सी सीटें हैं जहां पर आपको थोड़ी कमजोरी नजर आ रही है? और जहां
कहीं कमजोरी नहीं है, टक्कर कांटे की है, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा बड़े बोल नहीं बोलता हूँ। मैं जानता हूँ वास्तविकता क्या है और हम लोग पिछली बार यहाँ खाता नहीं खोल पाए थे, इसलिए इसके बावजूद मैं कह रहा हूँ कि इस बार हम बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे और अधिकांश सीटें जीत कर आएंगे।
लास्ट सवाल है, क्या Sachin Pilot जी जो कि तमाम जगह राजस्थान में घूम रहे हैं और मुख्यमंत्री पूर्व में जो रहे अशोक गहलोत साथ साथ नजर आ रहे हैं, क्या?
पूरी पार्टी एकजुट है, हम मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं। बात व्यक्तियों की नहीं है, आज देश की बात है, विपक्ष की एकता की बात है और Congress को मजबूत करने की बात है, उसमें हम सब मिलकर काम कर रहे हैं।
Thank you.